Hello friend, welcome back to my YouTube channel, myself Mainak. तो फ्रेंड आज सुबह मैंने एक ibpspo का मॉक लगाया और इनका जो english का लेवल इन्होंने कर दिया गाइस, इतना ज़्यादा इन्होंने इंक्रीज़ कर दिया, मतलब स्कोर करना मतलब बहुत ज़्यादा टफ हो चुका है गाइस। इतना मतलब कैसे कैसे भोका भी यहाँ पे डाल रहा है, मेरे को पता ही नहीं चल रहा है गाइस। <laughs> ऐसा कौन पेपर बनाता है, हद है यार। मोस्ट बेकार मॉक टेस्ट हो चुका है अभी ये। तो देखो ठीक है, मतलब यहाँ पर जो मेरा स्कोर था 60 था, मैंने रीजनिंग और क्वांट में अच्छा खासा स्कोर कर लिया, तो इस वजह से मेरा परसेंटाइल थोड़ा ठीक रहा। एक्यूरेसी 88.6%, 198, ठीक है, मतलब रैंक वगैरह है ये सब। देखो यहाँ पर मार्क्स देखो आप, english में I got 8.5 out of 30, मतलब मैंने अटेम्प्ट किया था 16 क्वेश्चन, उसमें से 6 क्वेश्चन रॉन्ग हो गया, तो 8.5 आउट ऑफ 30। क्वांट में आई गॉट 25, यहाँ पर जो एक्यूरेसी है 100% है, मैंने अटेम्प्ट किया था 25 क्वेश्चन। उसके बाद देखो रीजनिंग में I got 26.5 out of 35, यहाँ पर मैंने 2 क्वेश्चन गलत हो गया, मैंने अटेम्प्ट किया था 29 क्वेश्चन। तो आप देखते हैं इनका सॉल्यूशन, ठीक है, इसका सॉल्यूशन देखते हैं अभी। तो यहाँ पर देखो english में इनका आरसी का जो साइज है ना गाइस, 10 पैराग्राफ का आरसी है, मतलब इतना बड़ा आरसी है, मतलब आपको पढ़ने में ही इसको टाइम चला जाएगा। और इसका जो क्वेश्चन है ना गाइस, ऐसा क्वेश्चन है अगर आप इसको नहीं पढ़ोगे तो आंसर नहीं कर पाओगे, मतलब एक भी क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड था नहीं यहाँ पे। तो मतलब <laughs> यहाँ पर english इन्होंने इतना ज़्यादा टफ बना रहा है। यहाँ पर देखो वर्ड यूजेस वाला, ये वाला ओनली 5% करेक्ट कर रहा है, मतलब इतना ज़्यादा टफ। यहाँ पे आपको पता होना चाहिए इस वर्ड का हर एक तरह का मीनिंग बताना चाहिए, भाव के साथ क्या मीनिंग, नाउन के साथ क्या मीनिंग, तो बहुत ज़्यादा टफ होता है इस, इस टाइप का क्वेश्चन। तो क्वांट में देखो, क्वांट का लेवल ठीक ठाक था, मतलब यहाँ पर जो डी आई वगैरह था, डी आई ठीक ठाक था। ये वाला देखो डी आई दो, दो मतलब ग्राफ था यहाँ पे, मतलब आसान था नहीं, थोड़ा कैलकुलेटिव वाला था, अप्रॉक्सीमेशन था यहाँ पर, क्वाड्रेटिक था, नंबर से नहीं था। और यहाँ पर जो अरिथमेटिक था, यहाँ पे मैंने अरिथमेटिक वाला स्किप कर दिया, बट मेरे को टाइम मिला नहीं, मतलब तो अरिथमेटिक देख सकते हो आप, एक भी अरिथमेटिक क्वेश्चन यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं था, मतलब ठीक है, पीओ लेवल ऐसा ही होता है। और इसके बाद रीजनिंग में <laughs> रीजनिंग में देखो, रीजनिंग का लेवल यहाँ पर ठीक ठाक था, यहाँ पर 2 क्वेश्चन गलत हो गया मेरा। ये वाला क्वेश्चन जो होता है ना पेयर फॉर्मेशन, मेरे से हमेशा ये वाला क्वेश्चन गलत होता है। देखो मैंने मार्क किया 4, आंसर है 5, तो हमेशा मैं इसको रॉन्ग काउंट करता हूँ, तो गलत हो गया। इसके बाद यहाँ पर एक कोडिंग वाला क्वेश्चन गलत हो गया। ये वाला पजल मेरे को टाइम मिला नहीं करने के लिए, तो इस वजह से मैंने इसको स्किप कर दिया। मैं अभी इसको सॉल्व करूँगा, देखूँगा क्या है। ये वाला क्वेश्चन 8 फ्लोर वाला है, ठीक है, मतलब 2 वेरिएबल था सब पजल यहाँ पे। लेवल ठीक ठाक है, मतलब english थोड़ा टफ है, बाकी सब तो ठीक है। मतलब practice mock ने <laughs> पता नहीं क्या कर दिया। इस टाइम पे सबसे अच्छा मॉक जो है ना इस टाइम पे सबसे अच्छा मॉक है आपका जो है टेस्ट जोन स्मार्ट कीड़ा। पीएम आप बेकार हो चुका है, मतलब इतना ज़्यादा टफ टफ मॉक डाला है यहाँ पे, तो आप पीएम एस के रेफर कर सकते हो।
और टेक्स्ट बुक ने भी उन्होंने लेवल इतना ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया, खासकर क्वांट में मतलब इतना ज़्यादा टफ कर दिया उनका क्वांट का लेवल। मतलब एक साल पहले का टेक्स्ट बुक और अभी का टेक्स्ट बुक के अंदर बहुत सारा मतलब आसमान ज़मीन का फ़र्क आ चुका है गाइस। तो हर कोई मॉक टेस्ट अपना लेवल इंक्रीज़ कर रहा है, तो ठीक बात है, कोई बुरी बात नहीं है, बट इतना भी मत करो कि स्टूडेंट अटेम्प्ट ना कर पाए। तो ठीक है गाइस, ऑल द बेस्ट, अच्छे से पढ़ाई वगैरह करिए।